हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो यहां पे बात करते हैं bitcoin के बारे में। एंड कल की लाइव वीडियो में मैंने आपको bitcoin की ऑलमोस्ट सारी अपडेट बता दी थी और ये भी बताया था कि bitcoin कहीं ना कहीं इस टाइम पे भी यहाँ पे बियरिश है। और अगर हम आज के थोड़ा सा डेटा की यहाँ पे बात करें, हालांकि मार्केट के अंदर क्लोजिंग्स थोड़ी सी बेटर हुई हैं डेली वाइज अगर देखा जाए। वहीं पे बात करी जाए वीकली वाइज तो मार्केट में कोई भी ऐसी क्लोजिंग नहीं हुई है जिसको कि हम बहुत ज़्यादा बुलिश कह सकें। और हालांकि अगर आप पिछले लो की बात करते हैं तो फोर्टी थ्री थाउजेंड का लो था और इस बार का जो लो हमें देखने को मिला है वो forty one thousand seven hundred का है। It means कि मार्केट स्टिल यहाँ पे बेयरिश है और हो सकता है कि अब जैसे ही मार्केट ये वाला जो लेवल है फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड जो कि हमारे लिए क्रूशियल लेवल था, अगर आप स्मॉल टाइम फ्रेम के अंदर जाते हैं लाइक वन आवर, तो आपको यहाँ पे ये चीज़ देखने को मिल जाएगी कि यहाँ पे भी bitcoin थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहा है इस पॉइंट के ऊपर। और बाई चांस अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो bitcoin के लिए एक हैवी सेल ऑफ यहाँ पर आ सकती है। तो ये कह सकता हूँ क्रूशियल पॉइंट है जिसके ऊपर आपको ध्यान रखना चाहिए। बाउंस बैक मिलता है बहुत अच्छी बात है, लेकिन इस बाउंस बैक में एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि मार्केट अगर बाउंस बैक कर भी लेता है तो कम से कम मार्केट को इस लेवल को क्लियर करना होगा जहाँ पे कि मार्केट को forty two thousand seven hundred के ऊपर जाके ट्रेड करना होगा। और यहाँ पर आप एक और चीज़ नोटिफाई कर पाएंगे कि वॉल्यूम डिक्लाइन हो रहा है, तो वॉल्यूम डिक्लाइन का मतलब है कि कोई ना कोई सा मोमेंटम हमें देखने को मिलेगा। मार्केट अगर फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड के लेवल को ब्रीच कर देता है then bearish होगा, और मार्केट अगर रिकवरी कर पाता है then हम लोग वेट करेंगे यहाँ पे कम से कम forty two thousand seven hundred का, ताकि वो ब्रेक हो और उसके बाद हमें एक अप मोमेंटम देखने को यहाँ पे मिल पाए। तो आप अपने चार्ट्स के ऊपर इस छोटे से Uh, कह सकते हैं चैनल को यहाँ पे लगा सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि इसने जो ब्लू लाइन है इसको भी ब्रेक कर दिया है, तो कहीं ना कहीं ये भी एक बियरिश सिम्टम है जहाँ पे कि अगर प्राइसेस में बहुत उछाल भी आ जाता है तो ब्लू लाइन से या फिर ऊपर की जो वाइट लाइन है यहाँ से भी रिजेक्शन के चांसेस स्टिल बनते हैं bitcoin के अंदर। और यहीं पे अगर आप बात करते हैं तो एक और बहुत ज़्यादा मेजर चीज़ हमें देखने को मिली है। अगर आप डेली टाइम फ्रेम के अंदर आते हैं और मैं यहाँ पे ई एम ए रिबन को फिलहाल मैं हटा के एक मूविंग एवरेज आपको लगाता हूँ फिफ्टीन टू हंड्रेड, जिसको आप बहुत टाइम देखते हैं, तो कहीं ना कहीं हमें वापस से मार्केट के अंदर एक डेथ क्रॉस यहाँ पे देखने को मिल सकता है। लास्ट टाइम भी डेथ क्रॉस हुआ था तो मार्केट में रिकवरी आ गई थी, इस बार डेथ क्रॉस होगा तो अभी हम नहीं कह सकते कि क्या चीज़ें होंगी, थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा डेटा का, और जैसे जैसे डेटा हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा उस हिसाब से हम कोऑर्डिनेट कर पाएंगे। लेकिन डेथ क्रॉस का सिंपल सा मतलब होता है कि जो फिफ्टी मूविंग एवरेज है वो टू हंड्रेड को नीचे की तरफ क्रॉस करेगा, तो कहीं ना कहीं एक बियरिश सिम्टम मार्केट पे होता है। लास्ट टाइम की डेथ क्रॉस की बात करें तो हैवीली सेल हुआ था, उसके पहले मार्केट ने रिकवर करा था, तो हो सकता है ये वाला सिनेरियो हमें फिर से देखने को मिले। एंड ये वही टाइम आ रहा है जहाँ पे कि कोविड का ही टाइम है, जहाँ पे एक नया वेरिएंट चल रहा है। ऑलमोस्ट अभी तो दो वेरिएंट हो गए नए वाले में, तो अगर यहाँ पे कोई हैवी सेल आती है तो आपको डेफिनेटली थोड़ा सा कैश में रहना चाहिए या फिर आपको एक एवरेज पोजीशन को मेंटेन यहाँ पे करना चाहिए। इसी के साथ अगर मैं बात करता हूँ ई एम ए रिबन के बारे में, तो इसको भी हम लोग प्लांट करके देख लेते हैं। तो डेली के अंदर ई एम ए रिबन का current resistance forty five thousand three hundred के आसपास आपको देखने को मिल जाता है। और अगर आप फोर आवर के यहाँ पे बात करते हैं तो यस, यहाँ पे स्टिल रेजिस्टेंस जो हमने लास्ट टाइम देखा था वहीं से मार्केट रिजेक्ट हुआ और चांसेस हैवी लग रहे हैं कि मार्केट इसको नीचे की तरफ कहीं ना कहीं ब्रेक यहाँ पे कर सकता है।
तो थोड़ा सा कॉशियस होकर चलिए क्योंकि वॉल्यूम डिक्लाइन हो चुका है। इंडिकेटर्स में भी आप देखेंगे तो फोर आवर में सेलिंग हमें देखने को मिल जाती है और डेली के हिसाब से बात करें तो यस यहाँ पर अभी भी मैकडी भी पूरे की तरह से रेड है and R S I forty के नीचे चला गया है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है और कहीं ना कहीं ये स्टिल यहाँ पे सेलिंग प्रेशर को इंडिकेट कर रहा है, जो यही बता रहा है कि मार्केट के अंदर जैसे ये लेवल ब्रेक होता है हमें एक हैवी सेलिंग देखने को मिल सकती है, जिसमें पहला level thirty seven thousand hundred के आसपास आपको मिलेगा, second level thirty two thousand and last level twenty eight thousand nine hundred तक मार्केट फिर वहाँ पे होल्ड यहाँ पे फिर कर सकता है। बाकी अगर आपको समझ नहीं आते टेक्निकल चार्ट्स और आप सीखना चाहते हो डिटेल में तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो मेरे इस टेक्निकल एनालिसिस कोर्स के अंदर और यहाँ पे आप सारी चीज़ों को सीख सकते हैं बेसिक से लेकर एडवांस, यहाँ पे कि आपको लाइव क्लासेस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और सिर्फ क्रिप्टो के चार्ट्स नहीं बल्कि फॉरेक्स, कमोडिटी, स्टॉक, अलग अलग मार्केट जितने भी हैं उन सभी के चार्ट को भी आप यहाँ पे एनालिसिस करना सीख सकते हैं। इस कोर्स की अधिक जानकारी के लिए आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस email I D pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे इस Telegram I D at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। यहीं पे हम लोग बात करते हैं bitcoin के C M E future chart के बारे में भी, तो आप देख सकते हैं कि ज़्यादा कुछ खास इस नहीं है चार्ट में एंड स्टिल जो मार्केट हमारा फोर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड इस वाले चार्ट के अकॉर्डिंग है जो प्राइसेस उसमें भी ड्रॉप करता है। तो नीचे यहाँ पे एक सी एम ई गैप छूटी हुई थी बहुत टाइम पहले thirty two thousand thirty four thousand, वहाँ पे bitcoin आके इसको टेस्ट आउट भी कर सकता है। इसी के साथ यहाँ पे हम लोग बात करते हैं bitcoin की डोमिनेंस के बारे में। तो जो डोमिनेंस है बेसिकली अगर आप देखें तो यहाँ पे ट्रायंगल का ब्रेकआउट आ चुका है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको यही चीज़ अपडेट करी थी कि मार्केट अगर इस लेवल को होल्ड करता है और या फिर कोई रिट्रेसमेंट तो आपको यहाँ पे बाउंस देखने को मिलेगा। इस टाइम पे डोमिनेंस बढ़ रही है, इसका मतलब कि कहीं ना कहीं पैसा bitcoin के अंदर थोड़ा ज़्यादा आ रहा है, अल्ट कॉइन से पैसा निकल रहा है, तो आपको यहाँ पे अल्ट कॉइन के अंदर कॉशियस इस टाइम पे हो जाना चाहिए। और यहाँ से अगर डोमिनेंस इंक्रीज होकर इकतालीस परसेंट तक आती है तो bitcoin के पॉजिटिव मोमेंटम आने के चांसेस बनेंगे, लेकिन यहाँ से रिजेक्शन भी मिल सकता है क्योंकि इकतालीस परसेंट एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है जिसके ऊपर अगर डोमिनेंस जाती है then bitcoin आपको अपसाइड तरफ परफॉर्म करता हुआ मिल जाएगा। लेकिन यहाँ तक भी डोमिनेंस आने के बाद अगर वो गिरती है then आपको bitcoin में करेक्शन देखने को मिलने वाला है। यहीं पर हम लोग बात करते हैं अल्ट कॉइन की डोमिनेंस के बारे में। तो अल्ट कॉइन की डोमिनेंस बेसिकली इस टाइम पे थोड़ा सा ड्रॉप करते हुए दिख रही है। ऑब्वियस बात है bitcoin की डोमिनेंस बढ़ेगी तो अल्ट कॉइन की डोमिनेंस में असर देखने को मिलेगा। ये वो एक एरिया था जिसमें हम लोग सपोर्ट की डिमांड कर रहे थे बट वो अभी नहीं बन पाए, जिसके अकॉर्डिंग एक्सपेक्टेशन है कि यहाँ से जो डोमिनेंस है वो पंप कर सकती है। लेकिन अगर करेंटली हम लोग इस ट्रायंगल की बात करते हैं तो यहाँ पर अभी आपके पास जो लास्ट सपोर्ट है वो है सेवनटीन पॉइंट फाइव और इसके ऊपर अल्ट कॉइन की डोमिनेंस टिकनी चाहिए, तभी आप अल्ट कॉइन के अंदर एक बेनिफिट यहाँ पे देख पाएंगे। अगर ये किसी भी कंडीशन में आपके नीचे की तरफ स्लाइड कर जाती है और एक रेजिस्टेंस क्रिएट करती है then short term में आपको अल्ट कॉइन के अंदर करेक्शन देखने को मिलेगा। तो इस टाइम पे bitcoin की डोमिनेंस इंक्रीज हो रही है, अल्ट कॉइन की डोमिनेंस कहीं ना कहीं नीचे आने की कोशिश कर रही है। फिलहाल में तो यहाँ पे सपोर्ट और ट्रायंगल इसको होल्ड कर रहा है, लेकिन अगर ये नहीं हो पाता है तो आपको अल्ट कॉइन से थोड़ा दूर रहना होगा एक या दो दिन के आसपास, और जैसी ही कंडीशन सही होती है और bitcoin अगर ड्रॉप हो जाता है तो उस टाइम पे अल्ट कॉइन में फिर से आपको राइज देखने को मिलेगा मीन वाइल टाइम के अंदर। तो थोड़ा सा आपको इनकी डोमिनेंस के ऊपर भी फोकस करके यहाँ पे चलना है। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इथेरियम के बारे में। इथेरियम के अंदर भी स्टिल जो ड्रॉप है वो हमें देखने को मिल रहा है और जो जोन मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड से टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड का, वो स्टिल यहाँ पर है जहाँ पे कि मार्केट आने की कोशिश कर रहा है। फिलहाल में शॉर्ट टाइम फ्रेम के अंदर अगर आप चेक करने की कोशिश करते हैं लाइक अ फोर आवर, तो आपको इसका चार्ट बिल्कुल bitcoin जैसा देखने को मिल जाता है जहाँ पे कि मार्केट क्रैश हो रहा है और इसके अंदर आपको एक ट्रायंगल भी देखने को मिल जाएगा जिसको आप इस पोजीशन पे देख सकते हैं। और अगर इसके अकॉर्डिंग आप हाइट की बात करें तो करीबन करीबन मार्केट नीचे टू थाउजेंड एट फिफ्टी को टेस्ट यहाँ पे कर सकता है। फिलहाल में आपको शॉर्ट नहीं करना है क्योंकि मार्केट ऑलरेडी निकल चुका है, या तो मार्केट इसके अंदर शॉर्ट करे तो बेटर रहेगा, या फिर इस जोन के अंदर आने के बाद कुछ चेंजेस होते हैं और इस जोन को ब्रेक करने की कोशिश करेगा then हम लोग शॉर्ट यहाँ पे करेंगे। या फिर किसी भी कंडीशन में इथेरियम रिकवर करता है एंड रिजेक्शन के लिए वापस थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड पे जाता है, then हम शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइम पे शॉर्ट करने में आपका रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो आपको थोड़ा सा कॉशियसली यहाँ पे ट्रेड करना चाहिए। बाकी इथेरियम में भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है। लास्ट टाइम मैं आपको बता ही चुका था कि मार्केट किस तरह यहाँ पे बिहेव कर रहा है। इंडिकेटर्स के अकॉर्डिंग भी अभी मार्केट डाउनवर्ड की तरफ ही हमें देखने को मिल रहा है। और अगर आप यहाँ पे बात करते हैं ई एम ए रिबन के बारे में, बाकी सारी चीज़ों को हम लोग ऑफ कर देते हैं, एक बार ई एम ए रिबन को लोड हो जाने देते हैं, तो स्टिल जो रेजिस्टेंस है वो three thousand one ninety dollar के आसपास आपको देखने को मिल जाता है शॉर्ट टाइम फ्रेम यानी कि फोर आवर के अंदर। और अगर आप वन डे के अकॉर्डिंग यहाँ पे बात करते हैं तो इसको एक बार हम लोग रिफ्रेश वापस से कर लेते हैं। ट्रेडिंग व्यू के बहुत ज़्यादा इशूज़ यहाँ पे रहते हैं आजकल। तो वन डे के अंदर अगर हम लोग ई एम रिबन को वापस से इंप्लीमेंट करें इसी पोजीशन के ऊपर, तो यहाँ पे आपको क्लियरली समझ आएगा कि अगर इथेरियम में कैसे भी करके कोई बाउंस भी आ जाता है तो भी लगभग three thousand five eighty five hundred eighty one dollar यानी वही थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से हमें रिजेक्शन वापस देखने को मिल सकता है, क्योंकि रिबन्स नीचे की तरफ आ रहे हैं और ये कहीं ना कहीं आपको एक बियरिश फॉर्मेशन की तरफ दे रहा है। डेली के अंदर भी आप देखेंगे तो आर एस आई फोर्टी के नीचे आ चुका है एंड मैकडी का भी लो हमें देखता हुआ मिल रहा है। तो करेंटली अभी आप यही कह सकते हैं कि आपको शॉर्ट की पोजिशन पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए जब तक कि मार्केट चेंज ना हो जाए या फिर इसमें हमें कुछ अदर चेंजेस देखने को वहाँ पे नहीं मिलते हैं। इसी के साथ यहाँ पे बात करते हैं इथेरियम के सी एम ई चार्ट के बारे में, जो कि यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। और आप देखेंगे तो फॉलिंग वेज फिलहाल में यहाँ पे नीचे की तरफ ब्रेक होना स्टार्ट हो गया है। लास्ट टाइम हमने यहाँ पे राइजिंग चैनल देखा था जिसके ब्रेक के बाद से मार्केट है एंड अभी के लिए bottom two thousand seven hundred के आसपास का है, तो आप उसी पे फोकस करके यहाँ पे चल सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करते हैं लाइट कॉइन के बारे में। तो लाइट कॉइन के अंदर मैंने लास्ट वीडियो में आपको चैनल बताया था, उससे पहले मैंने आपको चैनल की हाइट के हिसाब से टारगेट बताया था कि एक सौ सोलह तक लाइट कॉइन यहाँ पे ड्रॉप कर सकता है। एंड करंट अगर सिनेरियो के हिसाब से बात करी जाए तो यहाँ पर ये जो चैनल था ये अपने एकदम बॉटम पीक पे आ गया, पर इसमें भी हाईली चांसेस है कि मार्केट इसको नीचे ही तोड़ेगा और कहीं ना कहीं हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि थोड़ा बहुत बाउंस भी आ जाए तो भी मार्केट इसको एक सौ सोलह डॉलर के आसपास यहाँ पे लेके आ सकता है। तो जो पहले का अभी हमारा टारगेट है वो स्टिल वैलिड है। अभी तक जब तक मार्केट अपना पे वन थर्टी टू डॉलर को ब्रेक नहीं करता हम बुलिश नहीं हो सकते, क्योंकि इसने ब्रेकआउट दिया नहीं है। और नीचे की तरफ जितना ज़्यादा फॉल करेगा उतना जल्दी हम लोगों को ए वन वन सिक्स के आसपास का टारगेट देखने को मिल सकता है। बट इसका ये मतलब नहीं है कि यहाँ पे मार्केट रुक जाएगा, कि यहाँ पे हो सकता है कि हमें थोड़ी और गिरावट देखने को मिले अगर bitcoin के अंदर कैसे भी करके बड़ा डिप आता है। तो लाइट कॉइन भी यहाँ पे करीबन करीबन अपना पिछला लो जो कि हंड्रेड डॉलर के आसपास या वन जीरो फोर डॉलर के आसपास है उसको टेस्ट करने यहाँ पे फिर जा सकता है। नेक्स्ट कॉइन की यहाँ पे बात करें जो कि हमें इन सभी कॉइन्स के अंदर एक अकेला बुलिश देखने को मिल रहा है वो है यहाँ पे लिंक। हालांकि इतना ज़्यादा बुलिश नहीं है जितना आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ड्रॉप इसके अंदर भी हमें यहाँ पे देखने को मिल पा रहा है। बट अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे जितना ज़्यादा बुलिशनेस थी वो मे बी पॉसिबल है अब हमें यहाँ पे खत्म होती हुई मिल जाए। थोड़ा बहुत बाउंस अगर मार्केट ले भी लेता है तो ट्वेंटी सेवन डॉलर का एक कह सकते हैं कि आपको एक रेजिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो अगर आप लिंक के अंदर थे तो मैं कहूँगा कि अब आप इस रेजिस्टेंस के ब्रेक होने का वेट करिए, या फिर ये वापस से डिप में आता है ट्वेंटी थ्री के आसपास, then आप एक्यूमुलेशन के बारे में यहाँ पे लिंक के ऊपर सोच सकते हैं। नेक्स्ट कॉइन की हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो ये है दोस्तों Binance coin. And Binance coin फिलहाल में अपना जो प्रीवियस सपोर्टिव लेवल है उसको फिर से ब्रेक यहाँ पे कर रहा है। एंड आप इस लाइन को थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो लाइन को ऐसा रेजिस्टेंस बना के मार्केट यहाँ पे डिप करने की कोशिश कर रहा है। तो करंट प्राइसेस के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो मार्केट में एक अच्छा खासा डिप आपको मिलेगा। मैं इसको रिमूव एक बार कर देता हूँ। और अगर आप प्रीवियस लाइन को भी यहाँ पे एज अ सपोर्ट की तरह देखते हैं तो वो लाइन ऑलरेडी ब्रेक हो चुकी है, जो कि कहीं ना कहीं ये इंडिकेट कर रही है कि मार्केट में आपको थोड़ी सी बियरिशनेस देखने को मिलने वाली है, जहाँ पे कि अब हमारे जो नियरेस्ट टारगेट होगा वो होगा थ्री थर्टी सेवन डॉलर, या फिर अगर आप इसको थोड़ा नीचे लगाएं तो थ्री ट्वेंटी डॉलर के बीच में। तो ये पूरा जोन हो सकता है जहाँ तक हम एक्सपेक्ट करेंगे कि मार्केट ड्रॉप करें। थोड़ी बहुत रिकवरी पे आती है, then again जो मार्केट है उसको रेजिस्टेंस फोर फिफ्टी के आसपास का मिलेगा और कहीं ना कहीं वो प्राइसेस को नीचे की तरफ ही डिक्लाइन कर रहा है। तो यहाँ से डायरेक्ट डिक्लाइन भी हो सकता है, हल्का सा जंप ऑफ होकर भी मार्केट डिक्लाइन कर सकता है, क्योंकि मार्केट के पास स्टिल एक अपना रेजिस्टेंस जोन है और जब तक ये रेजिस्टेंस जोन आपको क्लियर होते हुए नहीं मिलेगा बी एन बी के अंदर भी आपको शॉर्टिंग देखने को मिलने वाली है। फोर आवर के हिसाब से इंडिकेटर्स भी यहाँ पर ऑलमोस्ट वैसे ही बिहेव कर रहे हैं। एंड डेली में अगर आप देखें तो फोर्टी के नीचे R S I and MACD है, तो सेलिंग प्रेशर ऑब्वियसली हमें यहाँ पे सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है। ई एम ए रिबन की अगर आप बात करते हैं तो सारे रिबन्स नीचे आ रहे हैं, तो अभी करंट रेजिस्टेंस यहाँ पे फाइव हंड्रेड डॉलर के आसपास ही वापस बन गया, जो पिछले लेवल पर अगर बात करें तो एक अच्छा खासा सपोर्ट बी एन बी को इस पॉइंट पे यहाँ पे दे रहा था। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करते हैं एक्स आर पी के बारे में। एक्स आर पी में जो लास्ट टाइम मैंने आपको टारगेट बताया था वो ऑलमोस्ट यहाँ पे अब अचीव हो गया है। आप देखेंगे तो बियर फ्लैग के हिसाब से चीज़ें चल रही हैं। करंटली फिर से वो रेजिस्टेंस वाली बात यहाँ पे आ जाती है। मार्केट का जो रेजिस्टेंस है वो लगभग पॉइंट सेवन से पॉइंट सेवन एट के आसपास है, जिसको कि मार्केट ब्रेक नहीं कर पा रहा है। बाई चांस यहाँ से कोई बाउंस आ भी जाता है तो ये लेवल स्टिल यहाँ पे रिजेक्शन दे सकता है, या फिर मार्केट को डायरेक्ट रिजेक्शन मिल सकता है और मार्केट पॉइंट फिफ्टी नाइन तक यहाँ पे ड्रॉप भी कर सकता है। तो अब ये करंटली अगर बात करी जाए तो आपको थोड़ा सा वेट करके चलना चाहिए। और जितना बड़ा यहाँ पे हमें एक हेड एंड शोल्डर मिल रहा है, शोल्डर हेड एंड शोल्डर, तो इसके अकॉर्डिंग भी अगर आप हाइट को निकालना चाहते हैं एक्स आर पी के अंदर तो करंट के हिसाब से नेकलाइन ब्रेक के अलावा लगभग पॉइंट फिफ्टी फाइव तक का इसका टारगेट है, जो कि इसकी बेस लाइन तक तो आएगा ही आएगा, साथ में इसकी बॉटम अगर हम बात करते हैं पॉइंट फिफ्टी टू, तो इस जोन को भी टेस्ट यहाँ पे कर सकता है। तो मैं आपको कहूँगा कि ये पूरा जोन आप मार्क करके चल सकते हो। अगर इसके बीच में एक्स आर पी आता है तो एक अच्छी डील हमारे लिए मे बी फ्यूचर में बन सकती है, लेकिन हम सारी चीज़ों को एवुलेट करेंगे जब प्राइस वहाँ पे पहुंच जाएगा। डायरेक्ट जंप ऑफ होने से कोई भी सेंस यहाँ पे नहीं बनने वाला। नेक्स्ट वन की यहाँ पे बात करें तो ये है दोस्तों नियो। एंड नियो के अंदर स्टिल गिरावट जारी है। जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बता ही दिया था कि मार्केट जो है वो हमें इस लेवल को ब्रीच नहीं करता तो ट्वेंटी डॉलर तक इजीली मिल जाएगा। अगर आपने शॉर्ट करा है तो well and good, twenty dollar का वेट कर सकते हैं। लेकिन वही बात है, bitcoin अगर ज़्यादा ड्रॉप करता है तो ट्वेंटी डॉलर ही सिर्फ टारगेट नहीं होगा, मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा और डिप ले पाएगा और इसके डिप के अकॉर्डिंग हम थर्टीन डॉलर का टारगेट भी अभी के लिए लेके चलते हैं। बाद में जब ट्वेंटी डॉलर पे कोई चेंजेस होंगे या फिर कुछ चेंजेस होने की प्रॉबिलिटी बनती है then हम टारगेट को रीशफल यहाँ पे कर लेंगे। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है dot coin. And dot coin में भी मैंने आपको लास्ट वीडियो में बता ही दिया था मार्केट एक पूरे साइड बेस के अंदर है। साइड बेस से फिलहाल में मार्केट बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है और अगर आप इस वाले जोन की पूरी बात करें तो नीचे की तरफ इसकी कल सुबह का डेली क्लोजिंग हो जाती है सुबह साढ़े पाँच बजे इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग, तो लगभग हमारा टारगेट नीचे थर्टीन डॉलर तक इसके अंदर रहने वाला है। तो मैक्सिमम टारगेट हम जो लेके चलेंगे वो अराउंड अराउंड थर्टीन डॉलर के आसपास रहेगा। तो इस जोन पे आप थोड़ा फोकस कर सकते हैं। मिड टारगेट्स में ऑलरेडी देखूँ तो यहाँ पर हमें सेवनटीन डॉलर के आसपास देखने को मिल सकता है। तो अगर आपको एक सस्ते में एक अच्छी डील मिल पा रही है तो डेफिनेटली उसको ग्रैब कर सकते हैं जब भी ये एक अच्छे डिप में आता है, क्योंकि अगर हम करंट हाई से भी बात करेंगे तो यहाँ तक लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट का करेक्शन हमें देखने को मार्केट के अंदर मिल जाएगा। इसी के तौर पर अगर डॉट में और थोड़ा देखने की कोशिश करते हैं तो वॉल्यूम का डिक्लाइनेशन है, यानी कि कहीं ना कहीं मोमेंटम आने वाला है। और अभी का मोमेंटम क्योंकि डाउन साइड है तो आपको डाउन साइड में ज़्यादा फोकस करना चाहिए और आपको एक अच्छा ट्रेड यहाँ पे मिल सकता है। तो थोड़ा सा मार्केट अगर रिकवरी लेता है अराउंड ट्वेंटी थ्री पॉइंट फोर या ट्वेंटी फोर के आसपास, then market को यहाँ पे एक सेवनटीन डॉलर तक के टारगेट के लिए हम एक्सपेक्ट यहाँ पे करके चल सकते हैं। और इसमें दोबारा रीबाई जोन्स हम फाइंड करेंगे, एक बार मार्केट क्रैश कर जाए या वापस से पंप करें तो उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर रीशफल उनको करना होगा। तो अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं bitcoin कैश के बारे में। तो bitcoin कैश के अंदर भी आपको गिरावट देखने का सिलसिला स्टार्ट हो चुका है। पिछली बार जो लेवल बताया था, जो पूरा की पूरा एक जोन था, वो ब्रेक हो चुका है, मार्केट नीचे आ गया था थ्री सिक्सटी थ्री। आज मार्केट और ज़्यादा के नीचे की तरफ गिर रहा है। तो करंट सिनेरियो में अगर आप बात करते हैं पूरे इस मार्केट के अकॉर्डिंग तो I think कि आपको थ्री ट्वेंटी के लेवल को यहाँ पे अभी देख के चलना चाहिए, जहाँ पे कि मार्केट हाईएस्ट स्टॉप हमें फिर दे सकता है। एंट्री अभी नहीं मिलेगी bitcoin कैश में, वेट करना पड़ेगा। अगर आप चाहे तो शॉर्ट टाइम फ्रेम से कर सकते हैं, लेकिन थ्री ट्वेंटी का टारगेट अभी हम लोग लेके चल सकते हैं। तो अगर आपने शॉर्ट करा या फिर आप एग्जिट थे तो थ्री ट्वेंटी के मार्क तक आप उस टारगेट को लेके यहाँ पे फिर चल पाएंगे। नेक्स्ट वन की अगर यहाँ पे बात करी जाए तो ये है दोस्तों सोल यानी सोलेनियम। एंड लास्ट वीडियो में मैंने आपको अपडेट करी दी थी सारी अपडेट्स, जहाँ पे कि हमारा पहला टारगेट वन सिक्सटी नाइन था, सेकंड टारगेट वन फोर्टी टू था और अब वो भी ब्रेक हो चुका है। एंड करंटली देखें तो ब्यूटीफुल तरीके से एक रिजेक्शन हमें देखने को मिला है रेजिस्टेंस बनके, जहां पे कि प्राइसेस स्टॉप कर रहे हैं। लोकल सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है वन ट्वेंटी वन। यहाँ पे अगर प्राइस रुक जाए तो वेल एंड गुड, और नहीं रुकता है तो आपके लिए एक और बैड न्यूज़ है, शोल्डर हेड एंड शोल्डर। यहाँ पर हमें एक बड़ा पैटर्न देखने को मिल रहा है, जिसके अकॉर्डिंग मार्केट के अंदर अगर बहुत बड़ा क्रैश कभी देखने को मिलता है, हालांकि इसके अकॉर्डिंग तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन फिर भी हम एक्सपेक्ट करेंगे कि मार्केट कहीं ना कहीं एटी डॉलर को नीचे की तरफ टेस्ट कर सकता है। तो अगर आप एस I P के फॉर्मेट में काम कर रहे हैं then well and good. अगर आप थोड़ा वेट कर सकते हैं तो इस लेवल का वेट करिए, वन ट्वेंटी डॉलर पे मार्केट आके क्या बिहेव करता है उसके हिसाब से फिर हम चेंजेस करेंगे, क्योंकि करंट जो यहाँ पर आपको एक बियरिश फ्लैग देखने को मिला होगा, इसके अकॉर्डिंग अगर आप टारगेट देखें तो ये थोड़ा सा नीचे हंड्रेड डॉलर तक हमें दिखा रहा है। तो एटी डॉलर से लेकर यहाँ पर अगर मैं पूरा की पूरा इस क्लस्टर को मार्क करूँ तो लगभग sixty five to eighty dollar हमारा एक ऐसा इंपॉर्टेंट जोन होगा जहाँ पे कि अगर सोल कॉइन मिलता है तो दोबारा से हम वहाँ पे फिर बाय करने के बारे में सोचेंगे। लेकिन पहले प्राइस को आने देते हैं, फिर हम वहाँ पे डिसीजन लेंगे कि क्या वहाँ पे बाय करना वर्थ रहेगा या फिर प्राइसेस और ज़्यादा नीचे की तरफ ड्रॉप यहाँ पे करने वाले हैं। आज के लास्ट कॉइन की दोस्तों यहाँ पे बात करी जाए तो ये है हमारे पास कार्डेनो यानी कि आडा। लास्ट वीडियो में आपको अपडेट मैंने दे दिया था कि मार्केट इस लेवल पे टेस्ट करेगा और यहाँ से गिरेगा। तो अगर आपने ट्रेड ले लिया है वेल एंड गुड, नहीं लिया तो कोई बात नहीं, अभी दूसरे लेवल को आप आने दीजिए वन डॉलर के लेवल तक नीचे। इसके बाद जब ये लेवल ब्रीच होगा then आप क्लियरली शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट थोड़ा सा अपना बेस को मे भी हो सकता है एक बार टेस्ट करने के बाद थोड़ा बाउंस बैक आपको देखने को मिले तो वहाँ पे आपको एक पॉजिटिव चीज़ देखने को मिल जाएगी। बट इतना ध्यान रखिए कि मार्केट बहुत ज़्यादा यहाँ पे गिरा है और इसकी कंडीशन में अगर वन डॉलर का जो लेवल है ये बहुत क्रूशियल हो जाता है आडा के लिए। खासतौर पे बात करी जाए तो पॉइंट नाइन्टी फाइव से वन डॉलर ये पूरा ही लेवल आडा के लिए बहुत क्रूशियल है। अगर गलती से भी ये लेवल टूटता है तो हम ये कह सकते हैं कि फिर आडा पॉइंट थर्टी नाइन डॉलर को टेस्ट करने के लिए नीचे जा सकता है। तो अगर आप थोड़े से अवेयर है इस बारे में तो यहाँ पे थोड़ा डेफिनेटली चेकआउट करिएगा, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने आप कह सकते हैं एडम एंड ईव को थोड़ा अपोजिट बनाया है और यही इसका इंपॉर्टेंट नेकलाइन है जिसको कि ब्रेक नहीं करना चाहिए। और अभी के लिए शॉर्ट टर्म टारगेट में हम पॉइंट नाइन फाइव से वन डॉलर का ही टारगेट आडा के अंदर यहाँ पे लेके चलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे सारे टोकन कवर हो चुके हैं। अब बात करते हैं हम आज के आईडीओ के बारे में। तो आज का दोस्तों जो आईडीओ हमारे पास देखने को मिल रहा है वो है basically Metastrike. Metastrike यहाँ पे बात करिए तो ब्लॉकचेन बेस आपको फर्स्ट प्लेयर यहाँ पर एक रोल बेस्ड गेम या फिर आप कह सकते हैं कि शूटिंग का मेटावर्स गेम देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जो कि यहाँ पे अनरियल इंजन के अंदर बना है एंड आप इस गेम को खेल सकते हैं, प्ले कर सकते हैं और यहाँ पर आप इससे अर्निंग को भी जनरेट कर पाएंगे। इसका आईडीओ बेसिकली यहाँ पे कल होने वाला है, ट्वेंटी टू आवर्स का टाइम यहाँ पे बाकी है, जिसमें कि आप वन बी यू एस डी में twenty M T S token जो कि इनका नेटिव टोकन है आप उसको बाय कर सकते हैं। और Seedify पे अगर आप किसी भी आईडीओ में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको बस कनेक्ट वॉलेट पर क्लिक करना है। आप अपना कोई भी वेब थ्री वॉलेट कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने मेटामास्क करा, और यहाँ पर आपका वॉलेट Binance स्मार्ट चेन के ऊपर कनेक्ट होना चाहिए, जहाँ पे कि आपके पास बी यू एस डी होने चाहिए जिससे कि आप इस टोकन को बाय कर सकें। पर इतना ध्यान रखें कि Seedify के ऊपर जब भी आप कोई भी आईडीओ में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको कुछ क्राइटेरिया फुलफिल करने होते हैं, जिसमें कि आप Seedify की मेन वेबसाइट पर जाके टायर सिस्टम के अंदर जा सकते हैं। लर्न मोर पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको इनके टोकन के सारे रेट देखने को मिल जाएंगे कि आपको कितने टोकन इनके यहाँ पे होल्ड करेंगे, तो उस हिसाब से आपको पूल का कितना वेटेज यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो नौ टायर्स हैं, जिसमें पहला टायर ढाई सौ टोकन का है, दूसरा टायर वन के टोकन का है, और इसी तरह हंड्रेड के टोकन अगर आप होल्ड करते हैं तो आप यहाँ पे थ्री ट्वेंटी फाइव परसेंट का पूल वेटेज आप इसके अंदर यहाँ पे समझ सकते हैं। हालांकि अगर गेम की बात करी जाए तो आप इसके ग्राफिक्स देख पाएंगे, अच्छे लग रहे हैं देखने में बहुत ज़्यादा। एंड आपको कहीं ना कहीं जो गेम्स आप अभी मोबाइल में खेलते हैं उनकी याद यहाँ पे डेफिनेटली दिलाएगा। जहाँ पे कि मेटास्ट्राइक ब्लॉकचेन का एक we are आपको मिलता है, first person shooter metaverse game देखने को मिल जाता है। इसका पूरा की पूरा जो हम कह सकते हैं यूट्यूब के ऊपर इन्होंने ऑलरेडी अपना गेम प्ले डाला हुआ है जो गेम से रिलेटेड चीज़ें, तो आप इसको भी यहाँ पे देख पाएंगे। और इसी गेम प्ले के अंदर अगर आप देखें तो आपको बहुत सारे जो लेआउट्स हैं, बहुत सारी जो चीज़ें वो आपको देखने को मिल जाएगी। कॉल ऑफ ड्यूटी टाइप का आपको थोड़ा सा फील इस गेम में यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। इसके बाद बात करें तो ये फ्री टू प्ले गेम है, जिसे मैंने आपको बताया प्ले टू अर्न है, आप खेल के इसको यहाँ पे अर्न कर सकते हैं, एन एफ टी को ट्रेड कर सकते हैं। मेटास्ट्राइक में कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि ब्लॉकचेन बेस का आपको शूटिंग गेम देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप अपना कलेक्शन बना सकते हैं, मैप्स बना सकते हैं, एन एफ टीज कर सकते हैं। फर्स्ट पर्सन शूटर है जहाँ पे F P F P S आपको देखने को मिलता है। और साथ ही बात करें तो आप यहाँ पे weapons, character, explosion, N F T के फॉर्म में इस गेम के अंदर यूटिलाइज यहाँ पे कर पाएंगे। यहाँ पे आपको मोड प्ले मिल जाते हैं, ज़ॉम्बी मोड, टीम मोड और डेथ मैच मोड, तो आपको अलग अलग मोड्स मिलेंगे। प्लस आप बिल्ड कर सकते हैं अपना मैप और उसके अंदर आप प्ले कर सकते हैं, अर्निंग कर सकते हैं एन एफ टी बॉक्सेस से। और एन एफ टी के अंदर अगर आप देखें तो अलग अलग यहाँ पे आपको इनके एन एफ टी इक्विपमेंट्स मिल जाते हैं, तो अलग अलग आप वेपन को यूज़ करके इस गेम के अंदर प्ले आउट भी कर पाएंगे। इसका पूरा we are का अगर आप देखना चाहें तो आप ये वाला वीडियो यहाँ पे प्ले करके देख सकते हैं, जहाँ पे आपको पूरा we are अगर आप हैंडसेट पहनते हैं तो इस गेम को आप कैसे प्ले आउट कर पाएंगे, वो सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। पूरे ग्राफिक्स आप देख सकते हैं किस तरीके से जो गेम है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और इसी तरीके से जो छोटे से पर्सन आपको देख रहे हैं उन्होंने एक we are handset पहना है जो कि इस गेम को एंजॉय यहाँ पे कर रहे हैं और we are के अंदर इस गेम का मजा यहाँ पे ले रहे हैं। तो ये ट्रूली आपको एक we are का गेम देखने को मिलता है मेटास्ट्राइक, जहाँ पे आप जा सकते हो प्ले आउट इसको यहाँ पे फिर कर पाएंगे। प्लस इनका डुअल टोकन इकोनॉमिक्स है, जहाँ पे कि एम टी एस जिसका भी यहाँ पे सेल है उसकी फाइव सिक्सटी फाइव मिलियन की टोटल सप्लाई जो कि हमें देखने को मिल रहा है। और एम टी टी इनका टोकन है जो कि यहाँ पे आपको मिलेगा जब भी आप गेम खेलेंगे जीतेंगे तो वहाँ पे ऐसा रिवॉर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। रोड मैप ऑलरेडी इनका आ चुका है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के क्वार्टर फोर तक, सारी अपग्रेड सारे रिलीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको इनकी टीम देखने को मिलती है जहाँ पे ट्वेंटी फाइव यहाँ पे मेंबर्स हैं इसके अंदर, जो कि गेम और ब्लॉकचेन के अंदर अच्छी एक एक्सपर्टीज भी यहाँ पे रखते हैं। प्रेस में आप देखें तो अलग अलग जगह इनको ऑलरेडी कवर करा है, नेस्टेक ने ऑलरेडी कवर करा है। गेम एक बड़े अच्छे लेवल का हो सकता है। और डेवलपर्स की बात करें तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। इन्वेस्टर पार्टनर्स भी इंपॉर्टेंट है, जिसमें मैविन कैपिटल है, शीमा कैपिटल, बहुत सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, तो आप ऑलरेडी इनको चेकआउट कर सकते हैं और वेबसाइट आपको देखने को मिल जाती है। बाकी इसका आइडिया कल Seedify पे होने वाला है और बाकी इसकी प्रोसेस वैसे ही जैसे मैंने आपको सारी वीडियो में बताया, टोकन आपको होल्ड करने, अगर आप वो टोकन होल्ड करते हैं तो यहाँ पे आके आप इसके पब्लिक पूल के अंदर पार्टिसिपेट भी यहाँ पे कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की सारी की सारी न्यूज़ जो कि आपको बहुत सारी देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। तो आज की सबसे पहली न्यूज़ आ रही है binance की तरफ से, यानी कि binance की जो सी ई ओ है सी जेड, बेसिकली अब वो यहाँ पे बिलियनर की लिस्ट में अच्छे खासे टॉप लेवल पे आ चुके हैं, कह सकते हैं इलेवंथ नंबर पे आ चुके हैं, जहाँ पे इनकी नेटवर्थ लगभग लगभग छियानवे बिलियन के अप्रॉक्स यहाँ पे हो चुकी है। और अगर आप बाकी सभी लोगों का देखेंगे कि कोशिश करें एलोन मस्क, जेफ बेजोस, तो यहाँ पे लास्ट में लैरी करके हैं जो कि I think Oracle के को फाउंडर हैं, और अब सीजी और इनके बीच में सिर्फ ग्यारह बिलियन के नेटवर्क का डिफरेंस यहाँ पे रह गया है। तो मुझे लगता है कि जिस तरीके से अगर बुल मार्केट आता है दोबारा से और अच्छी परफॉर्मेंस देता है तो सीजर डेफिनेटली इस पोजीशन को एक्वायर कर सकते हैं और इवन that इनसे हायर भी जा सकते हैं। सबसे ऊपर अभी एलोन मस्क की टू सिक्सटी थ्री बिलियन की नेटवर्थ उनकी यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है। एंड क्रिप्टो डेफिनेटली एक फास्ट ग्रोइंग स्पेस है, तो अगर सीजी की बात करें तो इनकी age I think forty four year के आसपास है और ये अब यहाँ पे एशिया के रिचेस्ट मैन बन गए जो कि मुकेश अंबानी को भी पीछे यहाँ पे ऑलरेडी कर चुके हैं। तो समझो उन्होंने कितना टाइम लगा और इनका थोड़ा सा जल्दी यहाँ पे हो गया binance की वजह से और कह सकते हैं क्रिप्टो मार्केट के फास्ट एडॉप्शन की वजह से। नेक्स्ट अगर दोस्तों यहाँ पे न्यूज़ की बात करें तो ये निकल के आ रही है डिज्नी की तरफ से। डिज्नी ने बेसिकली एक पेटेंट यहाँ पे फाइल कर दिया है जहाँ पे कि वो अपना डिज्नी खुद अपना एक कह सकते हैं थीम पार्क लेके आने वाले हैं और ये पूरा मेटावर्स होगा जहाँ पे कि रियलिटी को आप वर्चुअली और वर्चुअली को रियलिटी से कनेक्ट करने वाले हैं। लेकिन अभी तक हमें क्या हैंडसेट्स पहनने पड़ते थे, बहुत सारे काम करने पड़ते थे, पर डिज्नी ने ऐसा बताया कि इनका जो पार्क होगा उसमें आपको किसी भी तरीके के हैंडसेट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। आपका जो मोबाइल फ़ोन होगा बेसिकली उससे यहाँ पे चीज़ों को ट्रैक करा जाएगा और जनरेट करा जाएगा यहाँ पे थ्री डी इफेक्ट आप ही के नियर फिजिकल एरियाज़ के अंदर। तो कूल लगेगा, जैसे पोकेमोन नहीं खेल रहे थे अभी हम थोड़े टाइम पहले मोबाइल से देखते थे, अब वो चीज़ें हमें रियलिटी में देखने को मिलेंगी और ये पैटर्न देखने के कितना काम आता है। लेकिन मेटावर्स की हाइप अभी भी बहुत अच्छी चल रही है, तो उनके टोकन्स पर भी आप ध्यान दे सकते हो। और यहाँ पर अगर ये सारी चीज़ें आती हैं तो ऑगमेंटेड रियलिटी हमें रियल लाइफ में कैसी देखने को मिलती है ये डिज्नी के थीम पार्क में हम लोग यहाँ पे देख पाएंगे। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है आर्बिट्रम की तरफ से, थोड़ी सी यहाँ पे सीरियस खबर है क्योंकि इनके नेटवर्क के अंदर हमें इशू देखने को मिला है। कह सकते हैं कि जो माइनर आउटरेजेस है वो थे, हालांकि अभी तो इसको सॉल्व कर दिया गया, बट ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं ये अभी भी बीटा वर्जन के अंदर चल रहे हैं और जब तक ये फुल फ्लैश फंक्शन में आएंगे तो इसमें टाइम यहाँ पे लगने वाला है। तो आप इस चीज़ का डेफिनेटली टेस्ट आउट करके देख सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर ऐसी कुछ इशू आते हैं तो आपका फंड फिलहाल में तो सेफ है, लेकिन कुछ भी इशू हो तो तुरंत उस पर आप रिएक्शन ना करें, थोड़ा सा वेट करें ऑफिशियल अनाउंसमेंट आने का, जिससे कि आपको सारी चीज़ें प्रॉपर टाइम पर देखने को मिल पाए। अगली दोस्तों खबर आ रही है यहाँ पे इलेक्ट्रिक कार एक ओनर है बेसिकली, तो उन्होंने क्या करा कि उन्होंने अपनी जो टेस्ला की कार थी, टेस्ला का मॉडल थी दो हज़ार अठारह वाला मॉडल, उसके अंदर ही माइनिंग रिग फिट कर दी और मस्त यहाँ पे आठ सौ डॉलर पर मंथ इथेरियम की माइनिंग से कमाने लगे। तो बेसिकली इनका नाम है यहाँ पे श्रीराज रावल और इनकी जो दो हज़ार अठारह का जो मॉडल है, मॉडल थ्री टेस्ला का वो था जिसके अंदर बेसिकली उन्होंने करा था। हालांकि इससे वारंटी वॉइड हो जाती है कार की, बट ठीक है, अब उनको माइन करना था तो उन्होंने कर लिया। और इसी तरीके का एक और चैनल है आ, कमन ऑटो करके, के एम एन ऑटो आप इसको यहाँ पे कह सकते हैं, जो कि यहाँ पे क्रिस एलाइस चलाते हैं और वो भी इसी तरह के कुछ ना कुछ जुगाड़ू काम यहाँ पे करते रहते हैं। बट ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि आठ सौ डॉलर आपकी कार आपको जनरेट करके दे रही है, तो कार चलाओ भी और पैसे कमाओ भी और बचाओ भी, क्योंकि इलेक्ट्रिक कार है, तो और यहाँ पे क्या चाहिए। हालांकि इन्होंने यहाँ पे मोनेरो माइन करा था इस पूरे सिस्टम से। और एंट माइनर एस नाइन का बेसिकली यहाँ पे यूज़ करा है। अपग्रेड कर लेंगे तो I think और ज़्यादा पैसा यहाँ पे फिर बनने इनका कार से लगेगा, तो कार चला चला के भी आप bitcoin अर्न कर सकते हो और मंथली एक अच्छी खासी तनख्वाह भी कमा सकते हैं। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है बेसिकली इंडिया की तरफ से। और इंडिया के अंदर अभी टैक्स पे वैसे भी कोई क्लियरिटी नहीं है कि क्रिप्टो में क्या करना है, कैसे करना है, सब अपने अपने असम्पशंस पे लगे हुए हैं। लेकिन यहाँ पे बात करें तो बेसिकली इंडिया में अगर हम बात करते हैं तो इंडिया इंडस्ट्री जो है एसोसिएशन इंडिया टेक, जिसके अंदर बहुत सारी कंपनीज आती हैं जैसे coin switch Kuber, wazirx, coindcx, इन सभी ने कहीं ना कहीं जो हमारी एफ एम है उनको यहाँ पर बोला है, या आप कह सकते हैं कि उनको लिख के यहाँ पे भेजा है कि क्रिप्टो को इस बजट सेशन जो अभी आने वाला है twenty twenty two twenty twenty three का, इसमें इंक्लूड करा जाए और इसके ऊपर क्लियरिटी दी जाए कि किस तरीके से काम होता है। आपको पता होगा wazirx के ऊपर अभी यहाँ पे इल्ज़ाम लगा था कि इतना ज़्यादा टैक्स की उन्होंने चोरी करी है, और यही सारी चीज़ इसलिए हो रही है क्योंकि वहाँ पर कोई लॉ नहीं है, कोई जी एस टी का लॉ नहीं है, कोई इसका लॉ नहीं है। हालांकि आप कह सकते हैं कि पुराने लॉस को आप ला सकते हो, लेकिन अगर कोई नई टेक्नोलॉजी तो उसके लिए लॉस भी नए तरीके से बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब देखते हैं कि क्या चीज़ें होती है जब यूनियन बजट आएगा, तब चीज़ें पता पड़ जाएंगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको सारी न्यूज़, सारी प्रॉपर अपडेट्स टाइम पे यहाँ पे फिर मिल जाए। आज की आखिरी खबर की दोस्तों बात करते हैं तो यार ये है Binance डॉट यू एस ए की तरफ से, जो उनका यू एस का डोमेन है अलग से। तो बेसिकली अब वो अपना ऑफिस बिल्ड कर रहे हैं सोलाना के मेटावर्स के अंदर। तो अभी आपने देखा होगा डिसेंट्रलाइज माना, सैंडबॉक्स, वहाँ पर तो चीज़ें चल ही रही थी जो कि इथेरियम बेस से अब सोलाना बेस पे भी यहाँ पे आ गए हैं। तो I think इसका नाम टिंडल है, मुझे एग्जैक्टली यहाँ पे मिला नहीं था, बट आप देख सकते हो कि इस तरह का कुछ मेटावर्स यहाँ पे हो सकता है, पोर्टल्स यहाँ पे बेसिकली बनाए जा रहे हैं। तो इसकी जो भी अधिक जानकारी होती है वो मैं आपको बता दूंगा। बट अगर आप नीचे देखें तो सोलाना का प्रोजेक्ट रेडियम, मैजिक एडेना, एडास और बॉनफायर, इन प्रोजेक्ट्स पर आप थोड़ा ध्यान रख लेना। रेडियम पे खासतौर पर क्योंकि वो डेक्स भी और सारी चीज़ें कर रहा है, तो I think कि परफॉर्मेंस हमें देखने को फ्यूचर में मिल सकती है। सो आप दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो आगे पसंद तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल पर फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाइए शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड रह सकें और सारी की सारी इन्फॉर्मेशन एक ही वीडियो में यहाँ पे पा सकें। बाकी अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में दिखे नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि आप मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.